टेस्टी और डिलीशियस खाना बनाने के लिए अच्छे इंग्रेडिएंट रेसिपी के साथ आप किस तरह के कुकवेयर में खाना बना रहे हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है। फिर चाहे वो तवा हो, कढ़ाई या फिर pressure cooker. Hello Everyone, मैं हूं स्वाति और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि डिफरेंट shape के pressure cooker में क्या डिफरेंस होता है, किस तरह का pressure cooker हमें लेना चाहिए, उसका Size, Material क्या होना चाहिए, इनर लिड या फिर आउटर लिड, या फिर वो सब कुछ जो आप एक pressure cooker के बारे में जानना चाहते हैं। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं हम कुकर के ढक्कन यानी कि उनके लिड्स की। जनरली दो तरह के लिड्स आते हैं कुकर में, एक इनर लिड जिसका ढक्कन कुकर के अंदर की तरफ से लगता है और एक आउटर लिड कुकर यानी जिनका ढक्कन कुकर के ऊपर की तरफ से लगता है। कुकर के सेपरेटर्स का यूज करते समय जो आउटर लिड वाले कुकर होते हैं वो ज़्यादा कन्वीनियंट होते हैं, क्योंकि एक तो उनका लिड ऊपर की तरफ से रहता है तो उसे लगाना और निकालना ज़्यादा अच्छा रहता है, और सेकेंडली उनका माउथ भी थोड़ा सा वाइड होता है जिससे सेपरेटर्स को रखना और निकालना भी आसान होता है। ऑल्दो इनर लिड वाले कुकर में भी आप सेपरेटर्स का यूज़ कर सकते हैं, पर according to me outer lid वाले ज़्यादा कन्वीनियंट होते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कुकर के shape की, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पहले वो जिनकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा होती है और माउथ भी थोड़ा सा नैरो होता है। दूसरे तरह के कुकर वो होते हैं जो वाइड माउथ होता है और जिनकी हाइट थोड़ी सी कम होती है। और तीसरे होते हैं handi shape के pressure cooker या फिर आजकल Clip-ON Pressure Cookers भी मार्केट में अवेलेबल है। जब भी हम दालें, छोले, राजमा जैसी चीज़ें उबालते हैं तो हमें ऐसा pressure cooker प्रेफर करना चाहिए जिसकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा हो और नैरो माउथ हो। मैंने पर्सनली ऐसा कई बार ऑब्जर्व किया है, स्पेशली जब हम मूंग की दाल उबालते हैं तो मूंग की दाल को उबालते समय उसके छिलके अलग हो जाते हैं। pressure cooker की हाइट कम होने के कारण ये पूरे के पूरे छिलके उसकी लिड को कवर कर देते हैं, जिससे जो प्रेशर वॉल्व है वो कवर हो जाता है और प्रेशर अच्छे से रिलीज नहीं हो पाता। सिमिलरली अगर कम हाइट का कुकर हो और दाल को उबालते समय उसमें थोड़ा सा भी पानी ज़्यादा हो जाता है तो उसमें से बहुत जल्दी पानी निकलने लगता है। सिमिलरली जब भी मैं चावल या फिर वैरायटी ऑफ राइस बनाती हूँ तो ऐसा pressure cooker प्रेफर करती हूँ जिसका वाइड माउथ हो और हाइट थोड़ी सी कम हो, क्योंकि जब भी हम पुलाव बनाते हैं या फिर कुकर में बिरयानी बनाते हैं तो हमें चावलों को, सब्जियों को भूनना होता है। उस समय इस तरह के pressure cooker ज़्यादा हैंडी होते हैं। इसी तरह से जब भी हम रसे वाली सब्जी डायरेक्ट pressure cooker में बनाते हैं तो कम हाइट और नैरो माउथ वाला pressure cooker ज़्यादा कन्वीनियंट होता है, क्योंकि मसाले को भूनने के लिए हमें ज़्यादा एरिया मिल जाता है।
तो सिंपल सा फंडा है कि जब भी हम ऐसी रेसिपीज़ बना रहे हैं जिसके लिए हमें वाटर कंटेंट ज़्यादा चाहिए होता है, जैसे दाल उबालना या फिर सूप के लिए सब्ज़ी उबालना, तो उस समय ऐसे pressure cooker प्रेफर कीजिए जिनकी हाइट थोड़ी सी ज़्यादा हो। और ऐसी रेसिपीज़ और ऐसी डिशेस जिनके लिए हमें वाटर कंटेंट बहुत कम चाहिए, जैसे कि चावल बनाने के लिए या फिर रसे वाली सब्ज़ी जब हम डायरेक्ट कुकर में बनाते हैं, तो उसके लिए कम हाइट वाले और वाइड माउथ वाले कुकर का यूज़ कीजिए, जिससे हमें मसाले को भूनने के लिए भी ज़्यादा एरिया मिल जाता है। ऑल्दो दोनों ही तरह के pressure cooker में सभी तरह की रेसिपीज़ बन जाती है, पर ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है जो ओवर द टाइम खाना बनाते बनाते मैंने एक्सपीरियंस किया है। इन दोनों ही तरह के shape के pressure cooker के अलावा एक handi shape वाला pressure cooker और भी आता है। एक तो इस handi shape वाले pressure cooker का बेस थोड़ा सा ब्रॉड होता है, जिससे मसाले को भूनते समय आपको अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। और दूसरी इसकी हाइट भी मीडियम होती है, न बहुत कम होती है न बहुत ज़्यादा, जिससे दालें भी बहुत ही अच्छी तरह से उबल जाती हैं। इस कैटेगरी में एक और pressure cooker आता है, clip-ON Pressure Cooker. ये जो Clip-ON Pressure Cooker है इसका रिव्यू ऑलरेडी मैं अपने चैनल पे कर चुकी हूँ, पर उस वीडियो में कई सारे व्यूअर्स ने कमेंट करके बोला था कि ये pressure cooker सक्सेसफुल नहीं है और इसमें से पानी बाहर निकलता है दाल उबालते समय। पर मेरे लिए ये pressure cooker परफेक्टली काम कर रहा है और मैं पिछले चार सालों से इसे यूज़ कर रही हूँ। क्योंकि इस pressure cooker की हाइट कम है और वाइड माउथ है, इसलिए इस pressure cooker का यूज़ कभी भी मैं दाल उबालने के लिए नहीं करती हूँ। इस pressure cooker का यूज़ करती हूँ मैं खिचड़ी बनाने के लिए, पुलाव, वैरायटी ऑफ राइस बनाने के लिए, मसाला भूनने के लिए, रसे वाली सब्जी बनाने के लिए, पाव भाजी बनाने के लिए। और कई बार तो क्या करती हूँ मैं कि इसे कढ़ाई की तरह यूज़ कर लेती हूँ। पहले इसमें मसाला भून लेती हूँ और फिर इस भुने हुए मसाले में ही भीगे हुए छोले या राजमा डालकर कुकर की लिड लगाकर सीटी ले लेती हूँ। तो जो ये pressure cooker है वो कढ़ाई और कुकर दोनों का काम करता है और हमारे दो दो बर्तन खराब भी नहीं होते। Pressure cooker के शेप्स की बात तो हो गई, चलिए अब इनके Size की भी बात कर लेते हैं। सबसे छोटा जो pressure cooker आता है वो डेढ़ लीटर का होता है। डेढ़ से दो लीटर के जो pressure cooker होते हैं वो परफेक्ट होते हैं फैमिली ऑफ टू के लिए या फिर बेबी फूड्स बनाने के लिए। इसके बाद तीन से पाँच लीटर के जो प्रेशर कुकर्स होते हैं वो परफेक्ट होते हैं फैमिली ऑफ फोर के लिए। और फिर इसके बाद जैसी आपकी फैमिली हो पाँच सात लीटर के कुकर भी आप ले सकते हैं। जब आप बड़े प्रेशर कुकर्स लेते हैं तो उनमें सेपरेटर भी ज़रूर से लीजिए, जिनसे आप एक साथ में ही दो तीन चीज़ें एक साथ बॉईल कर सकते हैं। इससे आपका फ्यूल भी सेव होता है और टाइम भी। पर मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि दो डिफरेंट Size और डिफरेंट shape के pressure cooker आप अपने घर में ज़रूर रखिए, जिससे आप अलग-अलग तरह की रेसिपीज़ अलग-अलग pressure cooker में बना सके।
pressure cooker के size और shape के अलावा एक बात और है जिसे हमें pressure cooker खरीदते समय ध्यान में रखना चाहिए, और वो है किस Material का हम pressure cooker खरीद रहे हैं। मार्केट में तीन तरह के Material के pressure cooker आते हैं। पहला है एल्यूमिनियम, सेकंड है हार्ड एनोडाइज्ड एंड थर्ड है स्टेनलेस स्टील। मैं आपको यही सजेस्ट करूंगी कि आप स्टेनलेस स्टील के pressure cooker में ही इन्वेस्ट कीजिए क्योंकि वो ज़्यादा हेल्दी भी होता है। पर हाँ, ये ज़रूर ध्यान में रखिए कि ट्राईप्लाई pressure cooker पर ही इन्वेस्ट कीजिए, वो लॉन्ग लास्टिंग भी रहते हैं और उसमें आपका खाना जलेगा भी नहीं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। मैं स्वाति मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।